Virat Kohli और AB de Villiers, मगर इनके अलावा कौन से प्लेयर्स हैं RCB की playing XI में, जानिए इस वीडियो में। हेलो गाइस, मैं हूं आपका होस्ट ऋषभ और आप सभी का स्वागत है स्पोर्ट्स गीक में। तो आज हम बात करने वाले हैं RCB की playing XI के बारे में। क्या playing XI होगी RCB की Virat Kohli और AB de Villiers को छोड़कर, हम जानेंगे इस वीडियो में। मगर उससे पहले अगर आपने स्पोर्ट्स गीक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी जाकर सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करिए और फिर बेल आइकन पर क्लिक करिए, जिससे आपको फ्यूचर के सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो बिना वक्त ज़ाया करते हुए playing XI की ओर बढ़ते हैं। जब मैंने ये playing XI बनाई तब मैंने देखा कि हिस्ट्री में पहली बार RCB की playing XI बहुत ही बैलेंस लग रही है। उनके पास नीचे तक बैटिंग ऑप्शंस हैं और बॉलर्स में भी अच्छे खासे ऑप्शंस हैं RCB के पास। तो हम जानेंगे कि कौन से 11 प्लेयर्स इस बार RCB की playing XI में दिख सकते हैं। हम शुरुआत करेंगे ओपनर्स के साथ। ओपनर होंगे aaron finch और देवदत्त पडिक्कल। पिछले साल के IPL में aaron finch ने पार्टिसिपेट नहीं किया था क्योंकि वो आईसीसी वर्ल्ड कप पे फोकस करना चाहते थे, मगर जैसी aaron finch की फॉर्म है टी ट्वेंटी में, मुझे लगता है कि बहुत ही अच्छी साइनिंग है ये RCB की तरफ से। और उसके साथ ही साथ देवदत्त पडिक्कल हैं साथ में। पिछले साल के IPL में RCB में थे देवदत्त, मगर उनको खिलाया नहीं गया था पूरे IPL में, मगर उनकी डोमेस्टिक लीग्स में जो परफॉर्मेंस रही है उसके हिसाब से मुझे लगता है कि अगर AB de Villiers इस बार IPL में विकेट कीपिंग करेंगे RCB के लिए तो देवदत्त पडिक्कल और aaron finch ओपन कर सकते हैं RCB के लिए। aaron finch ने 2018 के IPL में 10 मैचेस में 134 रन्स बनाए थे। ठीक ठाक परफॉर्मेंस रही थी, मगर इस साल मुझे उम्मीद है कि वो ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करेंगे। बात करते हैं देवदत्त पडिक्कल की। डोमेस्टिक लीग में टी ट्वेंटी में देवदत्त पडिक्कल ने 12 मैचेस में 580 रन्स बनाए हैं 64 के एवरेज के साथ। तो परफॉर्मेंस तो देवदत्त की बहुत ही अच्छी रही है और उन्होंने एक सेंचुरी भी मारी है। तो देखना पड़ेगा कि इस साल के IPL में कैसा परफॉर्म करते हैं। हो सकता है कि प्लेयर भी बन जाएं RCB के अगर ओपनिंग में बहुत अच्छा परफॉर्म कर देते हैं। तो ये दोनों होंगे RCB के ओपनर्स इस साल के IPL में।
अब बात करेंगे RCB के मिडिल ऑर्डर के बारे में। मुझे नहीं लगता कि IPL की किसी भी टीम के पास इतना अच्छा मिडिल ऑर्डर है। Virat Kohli और AB de Villiers दोनों ही प्लेयर्स लाजवाब खेलते हैं और मुझे उम्मीद है कि दोनों ही इस साल के IPL में बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे, स्पेशली AB de Villiers जो कि रिटायर हो गए थे मगर अब वापसी कर रहे हैं cricket में IPL में। तो देखना पड़ेगा कि AB de Villiers कैसा खेलते हैं और Virat Kohli से तो हमेशा उम्मीदें ज़्यादा रहती हैं क्योंकि वो परफॉर्म ही उतने अच्छे लेवल पर करते हैं। पिछले IPL में Virat Kohli ने 14 मैचेस में 464 रन्स बनाए थे। बहुत ही ठीक ठाक परफॉर्मेंस रही थी। अगर हम देखें Virat Kohli का जो स्टेटस है परफॉर्मेंस का, उस बार को अगर देखें तो ठीक ठाक परफॉर्मेंस रही थी, मगर इस साल IPL में मुझे उम्मीद है कि Virat Kohli अच्छा परफॉर्म करेंगे। ट्रेनिंग में तो बहुत ही अच्छे टच में दिख रहे थे, तो देखते हैं कैसा परफॉर्म करते हैं। बात करते हैं AB de Villiers की। पिछले साल के IPL में AB de Villiers ने 13 मैचेस में 442 रन्स बनाए थे। अच्छी परफॉर्मेंस रही थी AB de Villiers की। क्रूशियल जब मैचेस थे तब AB de Villiers ने परफॉर्म किया था, मगर जो लेवल है Virat Kohli और AB de Villiers का, उस लेवल को टच नहीं कर पाए थे पिछले IPL में। इस सीज़न मुझे उम्मीद है कि वो ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करेंगे और उन पे ये टीम डिपेंडेंट भी बहुत ज़्यादा रहती है, तो ज़रूर अच्छा परफॉर्म करना चाहिए Virat Kohli और AB de Villiers को। तो ये होगा RCB का मिडिल ऑर्डर। अब हम बात करेंगे RCB के ऑलराउंडर्स के बारे में। बहुत ही अच्छे ऑलराउंडर्स हैं इस बार RCB के पास, चार चार ऑलराउंडर्स हैं, Washington Sundar, Shivam Dube, Chris Morris, Moeen Ali. तो ज़्यादा उम्मीद है मुझे RCB के ऑलराउंडर से इस बार, क्योंकि लोअर ऑर्डर में आके वो बहुत अच्छे रन्स बना सकते हैं जो कि RCB को मदद कर सकता है इस IPL सीज़न में। पहले हम बात करेंगे शिवम दुबे के बारे में। पिछले IPL सीज़न में तो शिवम दुबे को उतनी अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिली थी, मगर अब उन्होंने जो इंडियन टीम के लिए खेल लिया है तो मुझे लगता है कि इस बार IPL में शिवम दुबे ज़रूर ही खेलेंगे। पिछले IPL सीज़न में दुबे ने 4 मैचेस में 40 रन्स बनाए थे। अब बात करते हैं वॉशिंगटन सुंदर की। वॉशिंगटन सुंदर को भी ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिली थी पिछले IPL में, मगर इस बार यूएई में पिचेस सपोर्ट करेंगी स्पिन को, तो मुझे उम्मीद है कि moeen ali और वॉशिंगटन सुंदर ऑलराउंडर के रूप में नज़र आ सकते हैं। वॉशिंगटन सुंदर ने पिछले IPL में 3 मैचेस में 1 रन बनाया था, मगर 4 विकेट्स भी पिक करे थे। तो वॉशिंगटन सुंदर बहुत ही क्रूशियल है यहाँ पर RCB के लिए, क्योंकि स्पिन में बहुत ज़्यादा अच्छा ऑप्शन चाहिए था और वॉशिंगटन सुंदर से मुझे अच्छा नहीं लगता कि और कोई ऑप्शन है इन इंडियन बॉलर्स। अब बात करते हैं chris morris की। chris morris को RCB ने इस बार दिल्ली कैपिटल से ले लिया है। बहुत ही अच्छी साइनिंग है ये RCB के लिए, क्योंकि chris morris एक्सपीरियंस भी लाते हैं और लोअर डाउन में वो आके परफॉर्म भी कर देते हैं बैटिंग में भी, और बॉलिंग में तो बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस देते हैं। डेथ ओवर्स में स्पेशली जब उनकी यॉर्कर्स प्रॉपर ऑन पॉइंट रहती हैं तो बैट्समैन को बहुत प्रॉब्लम हो जाती है। chris morris ने पिछले IPL में नाइन मैचेस में 32 रन्स बनाकर 13 विकेट्स पिक करे थे। बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस रही थी chris morris के तरफ से और मुझे उम्मीद है कि इस बार भी RCB के लिए वो अच्छा ही परफॉर्म करेंगे। अब आखिरी ऑलराउंडर की बात करते हैं moeen ali. moeen ali यहाँ पर क्रूशियल हैं वॉशिंगटन सुंदर के तरह, क्योंकि एक ऑफ स्पिनर ऑप्शन आ जाता है moeen ali के रूप में और बैटिंग में भी वो अच्छी खासी बैटिंग कर लेते हैं, बहुत ही धुआंधार बैटिंग करते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि इस बार के IPL में वो RCB के लिए ज़रूर अच्छे परफॉर्म करेंगे। पिछले IPL सीज़न में moeen ali ने 11 मैचेस में 220 रन्स बनाकर 6 विकेट्स पिक करे थे। तो ये चार होंगे RCB के ऑलराउंडर्स इस IPL सीज़न में। अब हम बात करेंगे RCB के पेसर्स के बारे में। RCB के पास दो ओवरसीज के बहुत ही ज़्यादा अच्छे ऑप्शंस हैं पेस बॉलिंग में, इसुरु उदाना श्रीलंका के और डेल स्टेन को तो सभी जानते हैं। तो दोनों अच्छे ऑप्शन हैं, मगर इस टीम में फिट नहीं हो रहे हैं क्योंकि हम केवल चार फॉरेनर्स खिला सकते हैं एक टीम में। तो मैं इंडियन पेसर्स के साथ गया हूं इस बार। नवदीप सैनी और उमेश यादव पर जिम्मा रहेगा RCB की पेस बॉलिंग का। उमेश यादव से मुझे थोड़ी बहुत ही उम्मीद है, मगर नवदीप सैनी से बहुत ज़्यादा उम्मीद है। पिछले IPL सीज़न में उन्होंने बहुत ही ज़्यादा इम्प्रेस किया था और फिर इंडियन टीम के लिए भी अच्छा परफॉर्म किया है। तो नवदीप सैनी पर ज़रूरी निगाह रहेगी सबकी। पिछले IPL सीज़न में सैनी ने 13 मैचेस में 11 विकेट्स पिक करे थे। बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस रही थी नवदीप सैनी की और मुझे उम्मीद है कि इस बार वो IPL में और ज़्यादा विकेट पिक करेंगे। बात करते हैं उमेश यादव की। उमेश यादव शॉर्टर फॉर्मेट में उतना ज़्यादा देखने को नहीं मिलते हैं अब, तो मुझे उतनी उम्मीद नहीं है और RCB के लिए उतना खास परफॉर्म भी नहीं किया है उन्होंने अभी तक। पिछले सीज़न में उमेश यादव ने 11 मैचेस में 8 विकेट्स पिक करे थे। बहुत ही ठीक ठाक परफॉर्मेंस रही थी अगर हम देखें उमेश यादव की। तो इस IPL सीज़न में उम्मीद करता हूं कि एटलीस्ट 10 विकेट तो उमेश यादव पिक करेंगे। तो ये दोनों होंगे RCB के पेस बॉलर्स।
अब हम बात करेंगे RCB के स्पिनर्स के बारे में। ऑलराउंडर्स की कैटेगरी में moeen ali और वॉशिंगटन सुंदर ऑलरेडी दो स्पिनर्स हो चुके हैं, तो यहाँ पर मैंने केवल एक स्पिनर सिलेक्ट किया है एंड वो है yuzvendra chahal. chahal हमेशा क्रूशियल रहे हैं RCB के लिए IPL में, हमेशा उन्होंने विकेट्स पिक करे हैं और चिन्ना स्वामी के ट्रैक पर विकेट पिक करे हैं जहां पर बैट्समैन को बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलता है। और अब वो यूएई में परफॉर्म करेंगे जहां पर ट्रैक स्पिनर्स को हेल्प करता है, तो मुझे उम्मीद है कि chahal बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे इस बार RCB के लिए। पिछले IPL सीजन में chahal ने 14 मैचेस में 18 विकेट्स पिक करे थे। बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस रही थी chahal की तरफ से और मैं उम्मीद करता हूं कि इस साल भी वो RCB के लिए विकेट टेकिंग बॉलर रहेंगे। तो ये है हमारी playing XI RCB के लिए। तो आज के लिए इतना ही। मैं उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई है। अगर आपको लगता है कि मैंने किसी को मिस कर दिया है playing XI में, तो मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि किस प्लेयर से आप किस प्लेयर को रिप्लेस करना चाहते हैं इस playing XI में। और अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा यूट्यूब को, और अगर आप ये वीडियो सोशल मीडिया पे देख रहे हैं तो फॉलो करिएगा Facebook और Instagram पेज को और शेयर कर दीजिएगा वीडियो को। मैं जल्दी वापस आऊँगा अपने नए वीडियो के साथ। तब तक घर पर रहिए और स्पोर्ट्स गीक देखते रहिए।